Hello everyone,
Hello everyone, welcome to our new vlog. तो आज का हमारा व्लॉग बहुत स्पेशल है। मैंने मम्मा को बोला था कि एक चीज़ मिसिंग है, तो मम्मा सबसे पहले आप मुझे यही बताओ कि आप वो चीज़ लेकर आए हो या नहीं।
लेकर आए हैं ना।
अच्छा ठीक है।
तो सबसे पहले आप बताओ कि क्या मिसिंग था। देखते हैं यूट्यूब फैमिली को हमारा वो व्लॉग याद है कि नहीं। तो आप जल्दी से बताओ कि क्या मिस था किचन में जो होना चाहिए था लेकिन वो नहीं था। तो आज हम वो चीज आपके लिए लेकर आ गए हैं। तो चलो आज का व्लॉग शुरू करते हैं सिंक unboxing video के साथ। तो samayra, इंटरेस्टिंग होने वाला है व्लॉग, आप एक्साइटेड हो?
यस यस, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ।
आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है।
हाँ है। दबा दिया, आगे बोलो।
मम्मा मैकेनिक किधर है?
तो मैकेनिक हम ही हैं आज, मैकेनिक भी हम ही हैं जो आपको सिंक दिखाएंगे और बताएंगे कि सिंक कैसे काम करती है।
अच्छा,
तो हमें सिंक का बॉक्स जो है वो दिया जाए यहाँ टेबल पे। तो ये है samayra की किचन की सिंक, देखिए कितनी सुंदर है। इसको करते हैं हम अनबॉक्स। चलो samayra,
यहाँ पर टू ऑप्शंस भी है, पिंक एंड ब्लू। तो मम्मा
तो इसमें देखते हैं कौन सा कलर निकलता है।
ओके,
तो ये बॉक्स हमारा हो चुका है ओपन, और ये बाहर क्यों नहीं आ रही है? कौन सा colour?
wow, pink colour, light pink and dark pink.
Yes, तो ये सिंक है samayra की, देखिए कितनी सुंदर है और बहुत ही अच्छा मटेरियल है ये। और इसमें क्या क्या है, let's see. ये पता नहीं क्या है, हमें भी नहीं पता है, हम फर्स्ट टाइम ये प्रोडक्ट लेकर आए हैं, तो इसको असेंबल करेंगे तो पता चलेगा। ये बास्केट है, यहाँ पे हम क्या रख सकते हैं samayra? ये स्टैंड बना हुआ है, अच्छा ये प्लेट्स रखने के लिए है।
ओके
और यहाँ पे आप अपने बाकी के बर्तन वॉश करके रख सकते हो।
okay,
यहाँ पे स्पेस है, यहाँ पे स्पून्स, फोर्क, knife वो सब आ जाएगा।
fork,
और इसको कहाँ यूज करेंगे देखेंगे। यहाँ पे हमें मिला है एक पैकेट जो samayra ओपन करेगी और आपको दिखाएगी कि इसमें क्या क्या है। चलो
ओके, तो इसमें सबसे पहले ये है टू स्पॉन्ज,
इससे हम क्या करेंगे?
बर्तन वॉश करेंगे।
हाँ, और भी है स्पॉन्ज अंदर।
यस, अगर हमारी एक स्पॉन्ज खराब हो जाए तो हम दूसरी से बर्तन को वॉश कर सकते हैं।
तो ये क्या है मम्मा? ये ब्रोकली है?
हाँ, ये ब्रोकली है। खाना भी तो बनाना है ना किचन में, तो वेजिटेबल्स भी तो हम वॉश करते हैं ना।
यस यस।
तो ये ब्रोकली, ये क्या पियर है? पियर ही लग रहा है ना?
पियर तो थोड़ा येलो शेड में होता है ना?
नहीं, ये अभी कच्चा है, पका नहीं है, <laughs> इसीलिए ग्रीन है।
<laughs> यस। ये है कैरेट। ये क्या है?
ये आपका फेवरेट कुकुम्बर,
ओके, वाओ, यस।
कितना प्यारा है ना, बहुत अच्छी फिनिशिंग है, आप देख सकते हैं इन वेजिटेबल्स की। बहुत ही प्यारा प्रोडक्ट है ये।
और ये है बनाना। हेल्दी खाओ, हेल्दी रहो। वाओ, कितना क्यूट पोटैटो है।
रियल लग रहा है ना एकदम, देखो कितना सुंदर है, बहुत अच्छे से डिजाइन किया हुआ है।
यस। और ये बेबी कॉर्न है, ये नॉर्मल कॉर्न है?
ये मुझे तो नॉर्मल कॉर्न ही लग रहा है।
शेप से तो बेबी कॉर्न लग रहा है।
चलो आप बेबी कॉर्न भी बोल सकते हो इसको, और कॉर्न भी बोल सकते हो।
ये है, ये क्या है? बर्तन धोने के लिए?
नहीं, ये जहां पे बर्तन वॉश करते हैं ना, ये वाला एरिया,
उसको क्लीन करने के लिए?
यस, तो ये एरिया भी गंदा हो जाता है ना जब हम बर्तन वॉश करते हैं, तो आप इस पे डिश वॉशर लगाओ और इसको ऐसे क्लीन करो,
वाओ,
तभी सिंक अच्छी रहेगी ना, न्यू रहेगी, क्लीन रहेगी।
यस। और ये क्या है? सोप,
ये है एक कैन जिसके अंदर हम डिटर्जेंट लिक्विड रख सकते हैं बर्तन वॉश करने के लिए। जब आपको बर्तन वॉश करने हो तो आप किसी बाउल में इसको पोर कर सकते हो और बर्तन वॉश कर सकते हो। ये भी बहुत प्यारा एक कैन है।
वाइट कलर का। तो ये भी एक नैपकिन तरह बहुत ज्यादा सॉफ्ट है।
और ये पता है किस काम के लिए है,
किस काम के लिए?
बताऊं? ये जो साइड के एरियाज होते हैं ना, जैसे ये जो स्पेस है ना, ये वाला, यहाँ पे आप कोई बाउल रखोगे जिसके अंदर डिटर्जेंट डालोगे, ठीक है।
हाँ हाँ, यस।
जब ये गंदा हो जाता है ना, जब हम बर्तन वॉश करते हैं, तो इसको क्लीन करने के लिए ये उन्होंने नैपकिन दिया है। और बाकी का एरिया भी आप इससे वाइप कर सकते हो।
तो ये है क्यूट सी बाउल।
तो इसी बाउल में डिटर्जेंट डालना है हमें और यहाँ पे रखना है।
ये भी बहुत अच्छा आइडिया है।
हाँ,
तो ये है प्लेट, लेमन येलो कलर है इसका।
तो ये है पर्पल कलर का कप, देखो कितना सुंदर है।
बहुत प्यारा कलर है ये।
यस, इसको भी हम यहाँ पर रख देते हैं। ये है ब्लू कलर का गिलास।
सिर्फ यही बर्तन धोने हैं इस सिंक में।
क्यों, बाकी के बर्तन हम नहीं धो सकते?
उन्होंने बोला है यही धोने हैं क्योंकि साथ में फ्री मिले हैं ना हमें सिंक के साथ। और यही वेजिटेबल आपको खानी है बना बना के अपनी किचन में।
ओके,
<laughs> हेल्दी है।
वेजिटेबल तो बना ही लेंगे हम।
हाँ,
ये फिर से ग्रीन कलर का गिलास, इसके अंदर हमें मिला है फोर्क।
जो कि बहुत प्यारा है, व्हाइट एंड ब्लू कलर का।
इसको हम प्लेट के अंदर रख देते हैं। इसके अंदर हमें नाइफ भी मिला है,
फ्रूट्स वेजिटेबल्स कट करने के लिए।
हमें स्पून भी मिला है कि जब हम सब्जी को बनाएंगे तो हम स्पून से सब्जी को खा सकते हैं। तो ये क्या है मम्मा?
ये क्या है मुझे भी नहीं पता। इसको भी यहाँ पे रखते हैं एक बार।
ये भी कुछ असेंबल करने के लिए ही होगा।
हाँ, ये पार्ट्स हैं, हम देखेंगे कि इनको कहाँ पे फिक्स करना है और ये किस काम के लिए हैं।
तो ये क्या है मम्मा?
ये इसका लिड होगा। नहीं यार, ये तो छोटा है, इसका कोई तो यूज होगा अगर उन्होंने दिया है। हम देखेंगे जब हम किचन असेंबल करेंगे, और सॉरी सिंक असेंबल करेंगे। तो ये पैकेट हमारा खाली हो चुका है।
तो इसके अंदर देखो कुछ और भी है क्या?
इसके अंदर ये स्टिकर्स हैं
ओके, स्टिकर्स
जो प्रोडक्ट्स के ऊपर हमें लगाने हैं। ओके, ये हम लगाते हैं, देखते हैं कि कौन सा कहाँ पे लगेगा। ये सिंक का जो स्टिकर है वो मुझे लगता है यहाँ पे लगेगा।
बाद में देखेंगे मम्मा, पहले हम किचन में कह रही हूँ, सिंक को असेंबल कर कर देखते हैं।
<laughs> ठीक है, नहीं पहले स्टिकर लगाते हैं तभी हमें पता चलेगा ना कौन सा पार्ट कहाँ लगाना है।
हाँ, ये भी बात सही है।
ये लगाते हैं सबसे पहले होम किचन फ्रंट पे यहाँ पे लगा देते हैं इसको। samayra ने शेप से जज कर लिया है ना, यहाँ लगेगा। <laughs> ये दो बचे हैं, ये दो कहाँ लगाने हैं? अच्छा, इस कैन पे। अभी हम करते हैं इसको असेंबल। ओके, तो ये जो पार्ट्स थे ना तीन, ये ना इसके साथ हैं।
ओके,
ये देखो 3 होल्स बने हुए हैं, तो ये यहाँ पे लगेंगे। ये देखिए, ये तीनों होल्डर हमने लगा लिए हैं और ये स्पेस है यहाँ पे, इसको हम यहाँ पे फिट करेंगे।
ये देखिए यहाँ पे फिट हो गया। और ये जो मिले हैं ना हमें स्पून फोक, वो यहाँ पे हम हैंग कर सकते हैं, शायद इसी के लिए है ये। हाँ देखो, लेकिन हाँ ये नहीं हैंग होंगे, ये यहाँ पे आएंगे, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा।
स्पून फोक नहीं होगा, ये हो सकता है। हाँ
और क्या हम हैंग कर सकते हैं यहाँ पे? देखो
ये कर सकते हैं।
नैपकिन, नैपकिन कर सकते हैं, हाँ स्पेस है ना। हाँ ये यहाँ पे हैंग हो गया। और ये जो फ्रूट वेजिटेबल है इसको डाल देते हैं यहाँ पे एक बार, जब हम यूज करेंगे ना इनको तब हम इनको वॉश कर लेंगे। ओके,
ओके, तो बर्तन हम यहाँ पर डाल दें।
ये प्लेट एक ही है ना, ये प्लेट का स्पेस है यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे हमारी प्लेट आ गई।
यस
और ये ग्लासेस हैं, कप है, इसको भी हम यहाँ डाल देते हैं। ये क्या है, ये शायद यहाँ पे आएगा, ये देखो, हाँ यहाँ पे आएगा। हमारे जो सिंक में वो जाली होती है ना पानी निकालने के लिए, ये उसी के लिए है।
यस, मम्मा की सिंक में भी है।
हाँ, और ये जो हमारा है स्पॉन्ज, उसको हम रखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे कहाँ रखेंगे,
मम्मा वो देखो पिक्चर में
कहाँ रखा हुआ है?
यहाँ पर उन्होंने हैंग कर रखा है स्पॉन्ज को।
हाँ ये ब्रश है, यस यस करेक्ट। इसको देखिए ऐसे ओपन करके इसके अंदर स्पॉन्ज रखनी है, ये ब्रश बन जाएगा स्पॉन्ज वाला।
यस,
तो यहाँ पे हमने तीनों स्पॉन्ज यूज करके एक परफेक्ट ब्रश बना दिया है। इसको यहाँ पे हैंग कर देते हैं और ये हमारा जो कैन है उसको यहाँ पे रख देते हैं इस तरीके से। अब यहाँ पे पानी कैसे आएगा बर्तन वॉश करने के लिए, वेजिटेबल्स वॉश करने के लिए, फ्रूट्स वॉश करने के लिए?
कैसे आएगा
हम बकेट भर के इसके अंदर रखेंगे पानी।
फिर? ये कहाँ है कि सिंक है
स्पेस तो दिया है ना उन्होंने बर्तन वॉश करने के लिए। पहले के जमाने में ऐसे ही करते थे ना, वो टब में पानी भर के बैठते थे और उसी में बर्तन वॉश करते थे। तो ये पुराने जमाने की सिंक है।
पुराने जमाने की?
हाँ,
तो फिर आपकी किचन में पुराने जमाने की क्यों नहीं है?
वो तो मालिक ने लगवा कर दी है मुझे नए जमाने की।
तो फिर मुझे भी चाहिए नए जमाने की।
ठीक है, तो अब हम आपको बताएंगे कि इसमें टैप कैसे लगेगी, कहाँ पे लगेगी और पानी कैसे आएगा। इसको हम उठाते हैं, इसके नीचे है हमारे पास टैप,
वाह
ये देखो,
कितनी क्यूट है।
इसको आप टर्न भी कर सकते हैं, व्हाइट कलर की है, कितनी प्यारी है ना। और ये नीचे टंकी है पानी की।
<laughs>
ओके, इसको हम यहाँ पे फिट करेंगे ऐसे। और ये बटन है, ये टैप है, देखिए ये मूव होता है इधर उधर, ऑन ऑफ,
लेकिन मम्मा पानी तो आ ही नहीं रहा।
क्योंकि अभी टंकी खाली है ना, टंकी खाली होती है तो पानी कैसे आता है घर पे, नहीं आता है ना। हमें सबसे पहले टंकी भरनी पड़ेगी, राइट। तो आप एक काम करो, जाओ और किचन से पानी लेकर आओ।
ये लो मम्मा पानी।
देखो कितना पानी भर के ले आई है। तो हम यहाँ पे पानी डालेंगे तो इस होल से वो नीचे वाले कंपार्टमेंट में पानी चला जाएगा। अभी हम इस टैप को चलाएंगे और पानी आएगा।
पानी नहीं आ रहा मम्मा,
क्या हुआ?
पानी नहीं आ रहा।
पानी आएगा ना?
तो क्यों नहीं आ रहा अभी?
मैं बताती हूँ क्यों नहीं आ रहा। ये जो टंकी है ना,
हाँ
इस पे कोई वायर तो नहीं है
हाँ
जो मोटर चलाई हमने और पानी भर गया। ये देखो, यहाँ पे आपको स्क्रू दिख रहे हैं,
हाँ, यस दिख रहे हैं।
दिख रहे हैं आपको? ये देखो, यहाँ पे हमें बैटरी इंसर्ट करनी है। ये बैटरी ऑपरेटेड सिंक है।
ओके, तभी पानी आएगा।
तो फाइनली हमने बैटरीज इंसर्ट कर दी हैं इसके अंदर और 4 बैटरीज का स्पेस था इसमें। तो चलो अब इसको फिक्स करते हैं और देखते हैं कि ये काम करती है या नहीं। तो ये बटन जो है अभी ऑफ की तरफ है। तो samayra देखो, आप आगे आओ।
मैं ऑन करूं?
हाँ, आप इसको ऑन करो। ओ, फाइनली वाटर केम।
ये तो रियल लग रही है और है रियल।
देखो हैंड वॉश कर लिए सबसे पहले। <laughs>
चलो बर्तन धोकर देखते हैं। लेकिन मम्मा आप ये किस लिए है?
अगर आपको यहाँ पे पानी रोकना है तो आप इसको लगा दो, अगर नीचे निकालना है पानी तो इसको हटा दो। ये देखो,
आप रोको रोको रोको, पानी का आप रोको।
नहीं भर जाएगा यहाँ पे।
अरे नहीं कोई बात नहीं।
चलो ठीक है, देखते हैं फिर। पूरा ये जो पोर्शन है ये पूरा भर जाएगा पानी से, फिर इसको हटाएगी ये।
फिर हम नहीं, फिर हम इसके अंदर बर्तन जोड़कर देखेंगे,
जोड़ कर देखेंगे, धोकर देखेंगे।
धोकर देखेंगे।
<laughs> देखो कितना पानी भर गया इसके अंदर।
हाँ हाँ, ठंडा ठंडा पानी।
तो सच में ये रियल वर्क कर रही है सिंक। अच्छा हो गया ना, हमने नहीं बनाई अपनी किचन में। सच्ची में बर्तन धो सकती है ना samayra.
यस
चलो बंद करो अब टैप।
यस, बंद कर दी।
हाँ, अभी देखो इसमें पानी है।
वाह, अब बर्तन यहाँ पर स्विमिंग कर रहे हैं।
<laughs> नहीं, पानी को नीचे निकाल देते हैं हम, ये कचरा ना फंस जाए उसके लिए होता है वैसे ये। ये देखो अभी पूरा पानी नीचे चला जाएगा। ये देखो,
वाह, बहुत अच्छी है।
अच्छी है ना? तो यूट्यूब फैमिली, आपको कैसी लगी samayra की ये रियल वाली सिंक? जल्दी से आप हमें कमेंट्स में बताओ। samayra को तो बहुत अच्छी लगी। तो जल्दी हम किचन ऑर्गेनाइजेशन व्लॉग आपके लिए लेकर आएंगे, जिसमें हम इस सिंक को भी रखेंगे samayra की किचन में।
यस,
अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। जल्दी मिलते हैं फिर एक नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye, take Care.
तब तक के लिए बाय bye, take care.